हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है टैरो एंड Oracle Space में। आज हम डिस्कस करेंगे Ace of Cups और Devil साथ में आए तो हम कैसे रीड करेंगे, कैसे क्या हम क्लाइंट को क्या बताएँगे। तो सबसे पहला देखो Ace of Cups. Ace of Cups ऐसा दिखाता है कि इमोशनल फुलफिलमेंट को, लव रिलेशनशिप को, न्यू बिगिनिंग में, ये सब दिखाता है Ace of Cups. साथ ही साथ Devil क्या रिप्रेजेंट करता है, मटेरियलिज्म को और नेगेटिविटी को। जब भी ये दोनों कार्ड साथ में आए तो आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि जितना भी नेगेटिव पैटर्न है आपके लाइफ में जो भी चल रहा है वो सबको रिलीज करना होगा। देखो, जब तक आप नेगेटिव पैटर्न को रिलीज नहीं करोगे, ब्रेक नहीं करोगे, तब तक आपके लाइफ में ना कुछ भी अच्छा नहीं होगा और सब कुछ आपके लाइफ में ना नेगेटिव होते होते जाएगा। देखो, यहाँ नेगेटिव पैटर्न कुछ भी हो सकता है, हमारा जो ओल्ड बिलीफ जो कुछ भी हमें अच्छा सर्व नहीं करता होगा, स्मोकिंग हो सकता है, ड्रिंकिंग हो सकता है, ओवर थिंकिंग हो सकता है, कुछ भी जो हमारे लाइफ में अच्छा चीज नहीं होता है वो सबको हमें बोला जाता है कि नेगेटिव पैटर्न, वो सबको हमें रिलीज करना है। यहाँ आप अपने क्लाइंट को ये भी बोल सकते हो कि थोड़ा सेल्फ कंट्रोल करना सीखो। सेल्फ कंट्रोल मतलब देखो, हम लालच में आकर ना बहुत बुरा काम कर देते हैं, तो यहाँ आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि सेल्फ कंट्रोल करना सीखो। साथ ही साथ जितना भी नेगेटिव नेगेटिव स्केड्यूल है, मतलब जितना भी नेगेटिव पैटर्न है, वो सबको ना let go करो। जब तक आप नेगेटिव पैटर्न को रिलीज नहीं करोगे तब तक आपके लाइफ में ना न्यू बिगनिंग नहीं हो पाएगा। कोई कोई क्लाइंट हमारे पास आते हैं कि हमारे लाइफ में सब कुछ खराब चल रहा है, क्यों खराब चल रहा है? अगर ये दोनों कार्ड आ जाएँगे ना तो आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि देखो, आपका ओल्ड बिलीफ ही ना आपको आगे बढ़ने से रोक रहा है। जब तक आप रिलीज नहीं करोगे ना तो इतना प्यार भरा जो बिगनिंग ना आपके लाइफ में नहीं आएगा। और आप नेगेटिव पैटर्न को कैसे रिलीज कर सकते हो? देखो, एक ही मैं टेक्निक बार बार बोलती हूँ कि होपोनोपोनो टेक्निक आप ये कर सकते हो, साथ ही साथ आप मेडिटेशन कर सकते हो। देखो, मेडिटेशन हर किसी के बस में नहीं होता है और हर कोई नहीं कर पाता है, तो डेली रात को आप ये कर सकते हो कि होपोनोपोनो टेक्निक आप सुनो, बोल सकते हो या कर सकते हो, ठीक है। यूट्यूब में तो बहुत सारा वीडियो है। और साथ ही साथ ना आप ना मतलब एक चीज मैं आपको बता दे रहा हूँ, ओम ओम चैंट करना शुरू कर दो। जितना ज्यादा आप ओम चैंट करोगे ना उतना ज्यादा आपका जो जितना नेगेटिव पैटर्न है ना सब कुछ रिलीज होगा। फिर देखो, फिर देखो जब भी ये कार्ड रिलेशनशिप में आ जाए तब आप अपने क्लाइंट को क्या बोल सकते हो? तो आप अपने क्लाइंट को बोल सकते हो कि आप दोनों का जो रिश्ता रहेगा ना बहुत इंटेंस रहेगा, बहुत ज्यादा पैशनेट रहेगा, मतलब सेक्सुअल एक्टिविटी ज्यादा होगा आप दोनों के बीच में, ठीक है। और साथ ही साथ ना आपके जो पार्टनर रहेंगे ना बहुत मतलब पॉजिटिव रहेंगे, मतलब आपको मतलब ये ऐसा हो सकता है कि रिलेशनशिप ना मतलब आपके पार्टनर अगर आप उनका बात नहीं सुनोगे ना तो आपके पार्टनर आपके ऊपर हाथ भी उठा सकते हैं, गाली गलौज भी कर सकते हैं, बहुत डेंजरियस रिलेशनशिप हो सकता है।
और ये पार्टनर आपको ना कंट्रोल करने का बहुत ज़्यादा कोशिश करेंगे। मतलब जितना ज़्यादा हो सके वो आपको कंट्रोल करेंगे। मतलब आप कहाँ जा रहे हो, क्या कर रहे हो, किसके साथ रह रहे हो, क्या खा रहे हो, सब कुछ कंट्रोल करेंगे। तो थोड़ा पॉजिटिव रिलेशनशिप रहेगा और वो पॉजिटिवनेस ना धीरे धीरे बढ़ता बढ़ता जाएगा। मतलब प्यार रहेगा, लेकिन अगर आप उनका बात नहीं सुनोगे ना तो वो आपके ऊपर हाथ भी उठा सकते हैं। ठीक है डेंजरियस रिलेशनशिप हो सकता है तो आप ये रिलेशनशिप से अगर आपके क्लाइंट चाहेंगे तो हट सकते हैं, नहीं तो उनका मर्ज़ी, ठीक है, आपको कुछ नहीं बोलना है, बस आपको एक रीडिंग करके देना है। इसके साथ साथ इसका एक दूसरा साइड भी है, ठीक है, अगर आपके पार्टनर थोड़ा कंट्रोलिंग नहीं रहेंगे, कंट्रोलिंग तो रह सकते हैं, लेकिन अगर प्यार नहीं रहेगा, बस सेक्सुअल एक्टिविटी रहेगा, तो ऐसा समझ लो ये जो आपके पार्टनर रहेंगे ना, वो आपसे बहुत ज़्यादा झूठ बोलते रहेंगे, बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन होता रहेगा, मतलब ऑन ऑफ सिचुएशन होगा। जैसे कोई कोई रिलेशनशिप में होता है ना कि पार्टनर एक बार आता है फिर चले जाता है, फिर आता है फिर चले जाता है, और ये कार्ड आ जाए तो इन दोनों के रिलेशनशिप ऐसा है कि ऑन ऑफ सिचुएशन होगा, कभी भी एक साथ टिक कर नहीं रह पाएंगे। सेक्सुअल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा रहेगा, मतलब इन दोनों का जो रिलेशनशिप रहेगा ना लस्टफुल रहेगा, लस्ट से भरा हुआ रहेगा। और आप अपने पार्टनर मतलब आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि अगर आपको ये पर्सन नहीं चाहिए तो तुरंत ही ये पर्सन के साथ कट ऑफ कर लो, क्योंकि ये पर्सन आपके लिए अभी सही रहेंगे, लेकिन आने वाले टाइम में ये पर्सन आपके लिए बिल्कुल भी सही नहीं रहेंगे। ओके, देखो और एक चीज, अगर ये कार्ड रिलेशनशिप में आता है तो आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि ये पर्सन के वजह से, मतलब आपके पार्टनर की वजह से ना आपका जितना भी गोल रहेगा, जितना भी जो लाइफ पाथ रहेगा ना वो चेंज हो जाएगा। मतलब आपका लाइफ ना 360 डिग्री एंगल चेंज हो जाएगा, क्योंकि ये पर्सन आपको कंट्रोल करना चाहते हैं तो उनके हिसाब से आप रहोगे, आपका लाइफ पाथ पूरा चेंज हो जाएगा। आप ना डिपेंडेंट फील करोगे, जो मतलब टॉक्सिक पार्टनर रहेंगे ना उनके ऊपर मतलब आप डिपेंडेंट फील करोगे। तो ये कार्ड बिल्कुल भी सही नहीं आता है। और जब भी ये कार्ड आए तो आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि रिलेशनशिप में आ रहा है तो हट जाओ, काम में भी आ रहा है ना तो इसके साथ बिल्कुल भी पार्टनरशिप नहीं करो। मतलब हर चीज के लिए ना ये आंसर आ, मना ही है। मतलब देखो ये कितना सबसे हमारा जो टैरो कार्ड में है ये सबसे डेंजरियस कार्ड है, और इसके साथ अगर कोई भी आ जाता है ना कार्ड तो हमें नहीं ही बोलना चाहिए, क्योंकि ये जो पर्सन है ना ये बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी हमारे लाइफ में फैलाएगा। जो भी हो, करियर हो सकता है, जॉब हो सकता है, बिजनेस हो सकता है, रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो आप अपने क्लाइंट को ये बोल सकते हो कि थोड़ा अपना टॉक्सिक पैटर्न को, अपना जो स्केड्यूल है, अपना डे टू डे एक्टिविटी है, जो ओल्ड बिलीव है ना, उसको चेंज करो।